जितना मैं समझ पाई हूँ ना इस केस को मैडम, मुझे लगता है आपकी बाइक चुराने वाला इसी थाने का है या फिर आसपास का कोई है जिसे पता था कि थाने के बाहर का जो सीसीटीवी कैमरा है वो काम नहीं कर रहा है, क्योंकि वो जानता था कि वो बाइक चुराएगा तो किसी भी कैमरे में कैप्चर नहीं होगा और वो कॉन्फिडेंटली चुरा कर चला गया।
हमको ऐसा लग रहा है तुम्हारे आने से हमारा बाइक भी जल्दी हमारे हाथ लग जाएगा। राजवीर
जी
संतू के लिए सिंगाड़े लेकर आओ, बढ़िया वाले।
भी लेकर आते हैं।
जी।
हम क्या कह रहे थे मैडम कि ऐसा भी तो हो सकता है ना कि चोर किसी दूसरे एरिया का हो और उसको पता ही ना हो कि यहाँ सीसीटीवी कैमरा लगा है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर ऐसा होता ना तो आते जाते किसी ना किसी कैमरे में वो डेफिनेटली कैप्चर होता, लेकिन मैंने सारे कैमरास चेक किए, एक में भी वो कैप्चर नहीं हुआ। इसका मतलब तो यही है ना मैडम
कि घर के किसी भेदी ने लंका ढाई है। वो भेदी हमको मिल जाएगा ना, उसके शरीर में 6 की 6 गोलियां मार के नए नए छेद कर देंगे।
ए मैडम, आपने तो कहा था कि 4 ही गोली है, अभी 6 कहाँ से आ गई?
ज्यादा टपको मत, बीच में दो साथ लेके चलते हैं। संतू तुम हमको बताओ कि हमको क्या करना चाहिए तुम्हारे हिसाब से।
मुझे ऐसा लगता है कि थाने की और थाने के आसपास की चेकिंग करनी चाहिए, क्या पता शायद कोई सुराग मिल जाए।
बात बिल्कुल सही है। अब क्या कैलेंडर निकलवाए काम करने के लिए? चलिए सबकी सब काम पे।
हमने गुस्से में करिश्मा मैडम की बाइक तो चोरी कर ली, लेकिन अगर करिश्मा मैडम ने हमारी चोरी पकड़ ली तो हमको कहीं का नहीं छोड़ेगी।
नहीं, हमको नहीं लगता संतू कि हमको यहाँ कुछ मिलेगा।
नहीं मैडम, अगर आए तो एक बार खुद के सेटिस्फैक्शन के लिए देख ही लेते हैं ना।
अरे आप ठीक कह रही हैं मैडम, यहाँ कुछ भी नहीं मिलेगा, हम खुद चेक करके गए हैं ना। चलिए ना चलते हैं कहीं और देखते हैं।
अबे जब मैडम कह रही है उन्हें देखना है तो देखने दो ना, क्या पटेलाई कर रहे हो, खड़े रहो चुपचाप।
Camera madam,
कहाँ पे?
मैडम वो देखिए वहां है कैमरा। अगर चोर यहाँ पे आया आपकी बाइक चुराने के लिए तो डेफिनेटली उसमें कैप्चर हुआ होगा।
<laughs> अरे मैडम क्या है ना, सुनिए, आजकल लोग फैशन से भी कैमरा लगा लेते हैं। अब ये सब काम भी कर रहा है कि नहीं ये भी नहीं पता। अब देखिए ना, अपने थाना का कैमरा काम करता है नहीं करता है।
इतना तेजी तुम यहाँ दिखा रहे हो, इतना तेजी केस सॉल्व करने में दिखाया होता ना तो हमारा बाइक हमारे सामने होता अभी। राजवीर तुम
बस मैडम बस, मैं जाता हूँ और वो फुटेज लेकर आता हूँ।
बहुत बढ़िया, जाइए।
मैं हूँ ना।
संतू, हमारे बाइक का नंबर प्लेट, मतलब बाइक जरूर यहीं से ही गया है। इसकी मैया का सासू मैया, अगर हमारे बाइक के एक भी पुर्जे को कुछ हुआ ना तो हम उस इंसान के सारे पुर्जे हिला देंगे।
Madam sir, madam sir कहाँ है भाई? Madam Sir को बुलाओ।
champak भैया का हो, का हाल चाल है? तुम्हारी भाभी संतू जी वहाँ पर ठीक है ना?
अरे भाई वो बिल्कुल ठीक है, हम ठीक नहीं, हम बहुत मुसीबत में हैं। Madam Sir को बुला दो। Madam sir, madam sir, madam sir, madam sir, madam, madam sir हमको बचा लीजिए, हम बहुत मुसीबत में हैं।
क्या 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 कर रहे हो? एक मिनट cheeta, क्या हुआ? किससे बचाना है तुम्हें?
करिश्मा मैडम से हमको बचा लीजिए, नहीं तो वो अपने बंदूक की चारों गोली हमारी खोपड़ी में उतार देगी। Madam Sir हमको बचा लीजिए, Madam Sir हमको बचा लीजिए।
उठो उठो उठो, तुम उठो।
नहीं Madam Sir हमको बचा लीजिए, Madam Sir हमको बचा लीजिए।
देखा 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 Madam Sir, आपने, हमने कहा था हमारी बहुरानी का दिमाग बहुत तपा हुआ है। हे भगवान, आप भले ही हम पर वो मुर्गे की आत्मा फिर से चढ़ा दीजिए, मगर हमारी बहुरानी के सर पर जो अकेले थाना चलाने का भूत सवार है ना, उससे उतार दीजिए।
क्या हुआ? karishma singh क्यों मार देंगी तुम्हें?
वो करिश्मा मैडम का बाइक चुराने वाला कोई और नहीं, हम हैं।
तत्काल स्वर्ग का तत्काल टिकट करा लिए champak भैया है? चारों धाम का तीर्थ यात्रा किए हुए हैं कि नहीं? कहा कि अब तो मौका मिलने वाला है नहीं। अब करिश्मा मैडम घुस कर जो आपको करेंगी ना उस।
अरे
हम लोगों की कुंडली पर राहु केतु का बुरा साया होता है, मगर शायद तुम जानते नहीं हो, राहु केतु भी हमारी बहुरानी की कुंडली में आने से कतराते हैं और तुम तो उनसे ही।
Madam sir, madam sir please हमको बचा लीजिए। Madam Sir, Madam Sir हमको बचा लीजिए।
champak भैया, मैं champak भैया खड़ा नहीं नंबर 10 सीधे से बतिया रही है ना Madam Sir आपसे कर रहे हैं गजब यार।
क्यों किया ऐसा गलत काम?
वो हमने एक छोटा सा मजाक करने की कोशिश की थी Madam Sir.
बताइए कैसा इंसान है ये। हाँ, अब तो उनके भौकाल से तुमको साक्षात भगवान भी नहीं बचा पाएंगे। तुमको पता है तुम्हारी इस बेवकूफी की वजह से हमारी बहुरानी को लोगों के कितने ताने सुनने पड़े। वो जो तुमने बाइक चोरी की है ना, वो कहाँ रखी है बोलो?
बोलिए ना पंचक भैया, सॉरी champak भैया।
हो गया आप दोनों का?
Madam Sir
आप दोनों जाइए, वहां जाकर खड़े होइए।
चलो दोनों से कहाँ है, चलो।
जल्दी।
शांति से बताओ, पूरी बात बताओ।
मैडम, हमने बाइक चोरी करके अपने थाने के पीछे लगा दी थी, लेकिन जब हम बाद में देखने गए तो बाइक वहां नहीं थी, वो सच में चोरी हो गई।
क्या
सचमुच बाइक चोरी हो गई?
हाँ,
champak, हमें पता नहीं क्यों लग रहा है कि तुमने ये सब सिर्फ मजाक के लिए या मस्ती के लिए नहीं किया है। इसके पीछे असली वजह कुछ और है।
वो क्या है मैडम कि करिश्मा मैडम 15 दिनों के लिए हमारे थाने में आई और आते ही हम पे बॉसगिरी दिखाने लग गई। अब बताइए Maddam Sir, हम एक मर्द होके औरत की ड्यूटी कैसे बजाते हैं? हमको बर्दाश्त नहीं हुआ, इसलिए हमने ऐसा कर दिया।
मैडम देखिए हम किसे लेकर आए और ये देखिए हमें क्या मिला।
ये तुमको कहाँ मिला?
हम चोर बाजार गए थे मैडम आपकी बाइक का फोटो लेने, सारी छानबीन करने के लिए, और वहां पर हमें इसकी दुकान पर ये स्पीडोमीटर ऐसा लटका हुआ दिखाई दिया। हमें लगा था मैडम इस पे स्टिकर देख।
हाँ, ये स्टिकर हमारी बाइक का है। भाई तो कहाँ है हमारा बाइक? कहाँ है हमारा बाइक?
मैडम, हम तो एक साधारण से दुकानदार है जो सेकंड हैंड सामान पे डील करते हैं, और ये स्पीडोमीटर तो हम एक कबाड़ी वाले के पास से लिया था।
झूठ झूठ बोल रहे हो तुम। तुमने हमारे बाइक का एक एक पुर्जा अलग करके बेच दिया है। ये तुम्हारा जो खटारा जैसा चेहरा ना, इसको इतना तोड़ेंगे हम कि कोई कबाड़ वाला भी नहीं खरीदेगा। समझ रहे हो हमारी बात को? कहाँ है हमारा बाइक?
मैडम, हम सच कह रहे हैं, आप चाहे तो पूरे बाजार में जाके किसी से भी पूछ लीजिए, सब यही कहेंगे कि मैं ऐसा कोई काम नहीं कर सकता।
तुम नहीं करते तो कौन करता है फिर?
मैडम, ये चोरी का सामान लेना और बेचना, ये काम तो पूरा शहर में एक ही आदमी कर सकता है।
कौन कौन आदमी?
बताओ।
अब्दुल।
अब्दुल।
राजवीर, आकाश पाताल सब छान मारो, लेकिन ये अब्दुल भाई हमें हमारी आंखों के सामने चाहिए। और तब तक के लिए इस टोपा को अंदर बंद करो।
जैसा आपका होगा। चल बे, अरे मैडम की बाइक चोरी करवाएगा। हाँ,
जब तक संतू सीसीटीवी फुटेज में एक चोर का पता लगा रही है, तब तक हम जाकर ये अब्दुल भाई को जाकर ढूंढते हैं। पर हमको एक बात समझ में नहीं आया,
और ये कौन सी बात है मैडम?
यही काम हमने champak को भी दिया था, तो champak को काहे नहीं दिखाई ये सब? सब टोपा भरे पड़े हैं यहाँ पर।
अरे बैठिए बैठिए मिस्टर champak, बैठिए बैठिए, आराम से बैठिए जी।
अब Maddam sir नहीं रहने दीजिए।
तो अब आप चोर को पकड़ने में हमारी मदद करेंगे। इनफैक्ट मदद नहीं, आप खुद इस केस को आप लीड करेंगे।
हाँ? क्या?
जी हाँ, हम सब आपके अंडर काम करेंगे। अब आप जल्द से जल्द इस चोर को पकड़िए, और हाँ, अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो हम आपसे वादा करते हैं कि हम आप पर एक आंच भी नहीं आने देंगे।
तो बताइए, क्या आप इस महिला पुलिस थाने को लीड करेंगे?
Madam sir, ये कौन सा नया पैंतरा आजमा रही हैं आप केस सुलझाने के लिए?
इब्तिदा जज्बात है, रोता है क्या, आगे आगे देख होता है क्या।
Madam sir,
नहीं नहीं नहीं, हम Maddam Sir नहीं, अब आप हमारे सर हैं। हम सब आपके अंडर काम कर रहे हैं, आप इस केस को लीड कर रहे हैं। तो बताइए, एक बढ़िया सा प्लान बनाइए, और हाँ, अच्छा प्लान बनाना, क्योंकि अब आपके पास टीम भी है, कुर्सी भी है और पावर भी है।
मैडम प्लान बनाना इतना आसान थोड़े ना है।
क्यों? आप तो मर्द हैं, प्लान बनाना आपके लिए तो आसान होना चाहिए। देखिए, ये सबसे अच्छा मौका है आपके पास एक औरत को मर्द से कमतर साबित करने का। एक तरफ karishma singh है जो इस केस को सॉल्व कर रही हैं औरत होकर, और एक तरफ आप हैं एक मर्द जो इसी केस को सॉल्व कर रहे हैं। आप बस इस केस को karishma singh से पहले सॉल्व कर दीजिए, ये साबित हो जाएगा कि औरतें मर्द को लीड नहीं कर सकती।
अरे Maddam Sir, हम केस कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम तो इस काबिल ही नहीं है।
ज़हनसीब, आपको समझ में तो आया कि आप इस काबिल नहीं हैं। मिस्टर champak चौधरी, ये कुर्सी जो है ना सिर्फ काबिलियत देखती है, जेंडर नहीं देखती। इसलिए आप नहीं, karishma singh आपकी इंचार्ज है।
समझ गए Maddam Sir, हमें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है और हम उसे बदलेंगे भी। करिश्मा मैडम आज हमारी वजह से मुसीबत में फंसी है, उसके लिए हम बहुत शर्मिंदा हैं।
लेकिन आपकी शर्मिंदगी किसी के कुछ काम की नहीं है। जाइए, karishma singh की मदद कीजिए इस केस को सॉल्व करने में, बाकी सब हम देख लेंगे।
जी Maddam Sir, जय हिंद Maddam Sir.
अब इस बार कोई गड़बड़ मत करना।
मैडम वो जो अब्दुल है ना, जो चोरी की हुई बाइक्स के पार्ट्स बेचता है, करिश्मा मैडम उसको उठा ली है। मैसेज आया।
हमें यकीन है karishma singh असली चोर तक बहुत जल्द पहुंच जाएंगी।
सीधा सीधा बताओ क्या काम करते हो?
कसम खा के बोल रहा हूँ मैडम, जब से होश संभाला है ना, ऑटो पार्ट्स का ही बिजनेस कर रहा हूँ। क्लच दबा के बता दूंगा कि गाड़ी कितनी पुरानी है। बर्फ से नीचे उतार दीजिए मैडम, ऊपर रेगिस्तान हो, नीचे मनाली और हूँ, क्लच दबा के उतार दीजिए मैडम प्लीज।
तुम्हारा क्लच तो आज कंट्रोल में आएगा। साफ साफ बताओ, ये चोर बाजारी का बिजनेस तुमने कब से स्टार्ट किया है?
गैर बॉस की कसम खा के कह रहा हूँ, मैंने आपकी बाइक नहीं चुराई और ना ही उसके पार्ट्स निकाले, बल्कि आपकी बाइक की जैसी एक बाइक मुझे एक लड़का बेच के गया है।
कौन लड़का? चेहरा देखा है उसका? स्केच बनवा सकते हो उसका?
मैंने उसका चेहरा नहीं देखा मैडम, वो कोरोना, वो मास्क लगा के आया होता मैडम, प्लीज।
हमारा बात ना कब लात मुक्कों में बदल जाता है हमको भी पता नहीं चलता है। इससे पहले कि लात और मुक्का में बदल जाए, हमारी बाइक यहाँ तुरंत मंगाओ तत्काल की स्पीड में। क्या समझे? हाँ संतू।
मैडम, सीसीटीवी फुटेज में चोर बाइक को लेकर जाते हुए साफ दिख रहा है, पर क्योंकि उसने मास्क और कैप पहनी उसका फेस क्लियर नहीं है। लेकिन एक बात की श्योरिटी मैं आपको दे सकती हूँ, वो अब्दुल नहीं बल्कि कोई और है।
धन्यवाद। जानकीपुरम थाना से फोन था, जो सीसीटीवी फुटेज में चोर मिला है वो तुम नहीं हो, मतलब तुम जेल नहीं जाओगे, तो ये बहुत अच्छी खबर है तुम्हारे लिए। लेकिन एक बुरी खबर भी है, जब तक तुम हमारे बाइक का एक एक पुर्जा यहाँ मंगवा के हमारा बाइक टनाटन नहीं करोगे ना, तब तक तुम्हें इस बर्फ से जमानत नहीं मिलेगा।
अब आप ही बताइए मैं पुर्जे कहाँ से लाऊं? एक बाइक में हजारों पुर्जे होते हैं मैडम, कुछ बेच दिए, कुछ फिट कर दिए। आप ही बताइए कि वो सब कैसे वापस लेके आएंगे? मेरे पास कोई अलादीन का चिराग तो नहीं कि मैं जीन निकले और आपके पुर्जे को मैं मंगवा लूं मैडम, प्लीज।
चिराग रगड़ो या माथा रगड़ो, हमको फर्क नहीं पड़ता है। हमारा बाइक चाहिए। तुम्हारे इस व्यर्थ जीवन को बचाने का तुम्हारे पास ये आखिरी मौका है।
मैडम सुनो ना, क्या करूं मैं? जिंदा जिंदा रहने की गर्मी गर्मी चाहिए। दौड़ता हूं, दौड़ता हूं, नहीं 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 नहीं, दौड़ूंगा नहीं। वो मुझे ठंड लग रही है मेरे पास। बाबा वाला योग, बाबा वाला योग, कपालभाति। क्या करूं? Phone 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 phone, Sonu को। सोनू सोनू, मैं अब्दुल बोल रहा हूं। अरे मैं शिमला में नहीं हूँ, मैं दिक्कत में हूँ। सुन सुन मेरी बात सुन। 4 दिन पहले जो ब्लू रंग की बाइक के स्पेयर पार्ट बेचे थे ना, हाँ हाँ वही वही वाले, वो कहीं से खरीद ले यार। मोनू को, रवि को, और जितने भी तेरे फंटर है सबको लेके जाओ और खरीद करके राधेश्याम कंपाउंड में आ जाओ, राधेश्याम कंपाउंड। अरे जल्दी ला, जो भी मिल गया फिट कर, 20-20 मैच की तरफ फिट करके तैयार कर जल्दी से और स्टार्ट कर यार।
सोनू अबे स्टार्ट करना, किक मारना यार। चालू हो गई, चालू हो गई।
इस कहानी से तुमको क्या शिक्षा मिलता है? यही कि 100 बार सोचोगे तुम अब से किसी से भी माल खरीदने से पहले, किससे माल खरीदना है किससे माल नहीं खरीदना है, इस बात का ध्यान रखोगे, समझ गए? और आज के बाद अगर तुम हमें चोरी का माल बेचते हुए नजर आए ना भैया, तो मैया कसम बाइक का तो पता नहीं, तुम्हारे सारे पुर्जे हम ढीले कर देंगे और फिर उसको जोड़ते रहना क्लच दबा के।
समझ गया मैडम, समझ गया। तौबा तौबा।
PushpaJi आपका चाय। PushpaJi इसे गोलगप्पा की तरह काहे मुंह बनाई हुई है भाई? PushpaJi
हाँ क्या है चीते,
क्या हो गया, काहे से मुंह बनाई है?
बाइक चोरी होने की वजह से हम आजकल बहुत तनाव में हैं, चुप रहो ना।
बस PushpaJi, जिस दिन से संतू जी थाना से गए हैं ना, हम भी बहुत ज्यादा तनाव से गुजर रहे हैं। क्या बताएं हम आपको।
हमें भी संतू की फिक्र हो रही है।
फिक्र फिक्र हो क्या हुआ है संतू जी को PushpaJi?
बताते हैं, वहां उस दूसरे थाने में एक हेड कांस्टेबल है राजवीर सिंह तोमर, वो जानबूझकर लड़कियों के नजदीक आने की कोशिश कर रहा है, इसीलिए हमें संतू की भी फिक्र हो रही है।
मार के ना विनाश फाड़ देंगे राजवीर तोमर का। ऐसे कैसे लड़कियों पे लाइन मारता है वो, है? लड़कियों के करीब आने का कोशिश करता है। ये बात का हिसाब होगा PushpaJi.
क्या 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 हो रहा है यहाँ पर? क्यों इतना शोर मचा रहे हो?
जय हिंद Madam Sir.
जय हिंद Madam Sir.
जय हिंद, जय हिंद। चीता चतुर्वेदी, संतोष शर्मा ने अभी अभी अब्दुल और चोर के फोटोज भेजे होंगे, कुछ पिक्चर्स भेजे होंगे, जरा दिखाइए।
ठीक Madam Sir, ठीक, आइए।
आइए।
Madam sir हमको लगता है थाने के पीछे का फुटेज है और यहीं से वो बाइक निकाल रहा है। और एक सेकंड Maddam sir, ये रहा अब्दुल का फोटो।
इन दोनों का बॉडी स्ट्रक्चर एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। ये काम अब्दुल का नहीं है।
Maddam sir, ये जो कोई भी चोर है कितना बेवकूफ है, देखिए ना। मतलब चोरी कर रहा है मगर कितना आराम से वीडियो देखते देखते मजे ले लेकर ये बाइक की चोरी करने की कोशिश कर रहा है।
cheeta चतुर्वेदी, एक काम करो, शहर में या शहर के आसपास जितने भी ऐसे लोग हैं जो बाइक चोरी करके बेचने का काम करते हैं, उन सब के बारे में पता लगाओ और इन फोटो से मैच करने की कोशिश करो। देखो क्या पता लगता है।
पूरा शहर में हो जाएगा, आसान सा है। गुड।
जय हिंद madam sir. Madam sir देखिए, हम अपना बाइक ढूंढ के ले आए हैं। कमाल का बात है ना, हम दोनों एक ही केस सॉल्व कर रहे थे, पर बाजी मारा किसने? हमने। आज ना हमारे आत्मविश्वास का लेवल ना और बढ़ गया है, भरोसा हो गया हमें कि हम अपने आदर्शों के साथ अपना थाना चला सकते हैं।
गुड, कांग्रेचुलेशंस। हमें खुशी है कि आपको अपनी बाइक वापस मिल गई। इससे ज्यादा खुशी इस बात की है कि इस बार आपका मार धाड़ का तरीका काम आया। लेकिन एक चीज याद रखिए karishma singh, हमेशा ये तरीका काम नहीं आएगा। अब आप जिस ओहदे पर हैं, आपको बैलेंस बनाकर चलना सीख लेना चाहिए।
हाँ।
क्या पता ये तरीका किस दिन आपके लिए कोई मुसीबत खड़ी कर दे।
धन्यवाद Maddam Sir हमारा फिक्र करने के लिए। याद रखिएगा Maddam Sir, जब तक समाज में पुलिस के डंडों का डर है तब तक जनता और कानून दोनों सुरक्षित है, और जब तक हम हैं तब तक पुलिस के डंडों का डर बना रहेगा। जय हिंद Maddam Sir.
जय हिंद।
Madam sir, अब तक तो ये भौकाल मचाती थी, अब तो लगता है तबाही मचा देंगी।